सिर्फ एक दिन बचा है, जितने भी panches,sarpanches है उनका हुकूमत आप यूं समझिएगा आज उनका आखिरी दिन है। कल की डेट से ये मयाद जो है वो ख़त्म होने वाली है। जितने भी panches,sarpanches हैं उनके हाथ में जो इख्तियारात थे कल की डेट से वो ख़त्म होने वाले हैं। चूँकि आप जानते हैं कि पाँच साल इस वक्त में किसने क्या कुछ काम किया, क्या कुछ कार्य किया, वो आप सब लोगों के सामने है। और इस पंचायती राज में कितने क्या सारे बदलाव हुए उसको आप बखूबी जानते हैं। आप जानते हैं कि अक्टूबर 2019 में या 2018 में जब इन panches,sarpanches के इंतखाबात हुए थे, उसके बाद BDCs का बनाया गया था और भी कई सारी चीज़ें इसके ज़ुमरे में लाई गई थी ताकि सरकार की तरफ से, मरकज़ी सरकार की तरफ से जो भी सारी योजनाएं हैं, स्कीमें हैं, वो आम लोगों तक, गांव के हर कोने तक पहुंचाई जाएं, जिसके लिए अलग-अलग जगहों पे जिम्मेदारान भी जो है वो बनाए गए थे। अब इसके हवाले से होगा क्या, अगर इनके इख्तियारात जो है वो कल की डेट में ख़त्म कर दिए जाएंगे, जो कि अब panches हैं, sarpanches हैं, सभी उनको गांव की जिम्मेदारियां दी जाती थी। अब कल की डेट से जब उनसे ये इख्तियारात छीन लिए जाएंगे तो ये संभालेगा कौन, ये किसको दिए जाएंगे? ऐसे में जो बताया जा रहा है कि अब जो पंचायत सेक्रेटरीज हैं या BDOs हैं उनके उनके हवाले ये कर दिया जाएगा। उन्हें बताया जाएगा कि आपको किस तरह से जो बाकी काम है सरकार की तरफ से जो योजनाएं लाई गई हैं उनको किस तरह से आपने आगे चलाना है, उसका काम जो है वो सारे के सारा जो BDOs हैं या बाकी लोग हैं उनको करना पड़ेगा। चूंकि अगर हम पूरी पंचायतों की बात करें, चार हजार दो सौ इक्यानवे पंचायतें और उसके अलावा तीन सौ दस ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल की जो है मुद्दत वो ख़त्म हो जाएगी। और वहीं अगर हम बात करें करीब करीब पच्चीस हजार panches और sarpanches एक आदाद शुमार के मुताबिक की हम बात करेंगे, ये पच्चीस हजार के आसपास जो है panches और sarpanches हैं उनका हुकूमत का आज यूं समझिए कि आज आखिरी दिन है। कल की डेट से अब आ, उनका कहीं कोई बस नहीं चलेगा। अगर काम आपको करवाना है आप लोगों को BDOs के पास चले जाना होगा या जो पंचायत सेक्रेटरीज हैं आपकी पंचायत के अंदर जो काम होते हैं वो होगा। अब यहाँ पर आप जो लोग हमारे साथ इस वक्त जुड़े हो अलग-अलग जगहों से, आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा कि आपकी पंचायतों के अंदर, आपके इलाके के अंदर कितना काम हुआ है। क्या पानी आपके घर तक पहुंचा है? क्या स्कूल या अस्पतालों की अगर हम बात करें उनके अंदर सही जो है वो आप तक पहुंचाई है, पहुंचाई गई है, सहूलियात आप तक पहुंचाई गई हैं? क्योंकि आप जानते हैं कि जब इन sarpanches और panches ने इलेक्शन जीतना था या BDCs ने इलेक्शन जीतना था, उस समय के इनके मैनिफेस्टो में जो चीज़ें लिखी थी, क्या इन्होंने वो सब पूरी की है? क्या अपना दौरे इक़्तिदार जो उनका पाँच साल रहा उन्होंने अपने गाँव की तरक्की उसमें देखी है, सड़क पहुंचाई है, बिजली पहुंचाई है, या खाली अपनी जेबें भरी है या कुछ और किया है? वो भी आप लोग जो है वो बता सकते हैं। जो कि आप जानते हैं कि अगर इनका वक्त खत्म हो गया है आने वाले कल में, अब जब इलेक्शन हो चुके हैं, आप जानते हैं पार्लिमानी इलेक्शंस भी जो है आने वाले कल में होने वाले हैं।
और उसके चलते भी 2019 जनवरी में ये बाकायदगी के साथ तश्कील दिया गया था कि किस तरह से इन लोगों को काम करना है और किस तरह से लोगों तक सरकार की लाई हुई योजनाएं जो है वो पहुंचानी है। और पंचायत राज पंचायत राज एक्ट के मुताबिक ये सब BDCs हैं, panches हैं, sarpanches हैं, उनकी मयाद जो है वो पूरी की पूरी ख़त्म हो गई हो गई है। अब जब तक इलेक्शंस वगैरह होंगे, जब तक ये सारी चीज़ें होंगी, तब तक के लिए अब सारा काम जो है वो पंचायत सेक्रेटरीज और बीडीओज के हवाले किया गया है। चाहे आपको कोई काम कराना है, आपको किसी पक्का पात का काम है या बाकी जिस तरह से आरडीडी या बाकी डिपार्टमेंट्स काम करते थे, पहले तो पंचायत के ज़रिए से जब पंचायत में एक सभा होती थी वहाँ पे आपके प्लान बनते थे और उसके बाद आपको सरपंच ही जो है वो उसका अप्रूवल देता था, किस तरह से करना है, कितना अमाउंट उसके लिए सिलेक्ट करना था, ये सब चीज़ें उस सभा के अंदर होती थी। लेकिन अब ये सब चीज़ें नहीं होंगी। अब इस सब चीज़ों का रुख जो करना होगा वो पंचायत सेक्रेटरीज और बीडीओज के पास आप लोगों को करना होगा। वो आपको इसकी सही जानकारी देंगे किस तरह से करना होगा, क्या करना होगा। और ऐसे में सरकार ने भी ये समझा कि कहीं पर भी आ, कोई भी दिक्कत परेशानी जो है वो लोगों को ना आए, इसके लिए उनको जो है वो बता दिया गया है। क्योंकि अब आ, आज आखिरी दिन है इनका और कल की डेट से ये सब लोग जो है वो इस काम को संभालेंगे। इनको बाज़ाब्ता तौर पर हिदायत जो है वो दी गई है कि आपने किस तरह से इन सब चीज़ों को देखना है, करना है, उस पर क्या कुछ लाहे अमल जो है रहेगा वो आपने करना है। क्योंकि आपने इससे पहले भी देखा कि पंचायत राज एक्ट जब ये कायम किया गया था, इसका मकसद क्या था, इसका मुद्दा क्या था कि लोग आएंगे, लोग सरकार के साथ जुड़ेंगे, लोगों की परेशानियों को सुना जाएगा, उनको हल किया जाएगा। लेकिन वहीं अगर हम बात करें, बहुत सारी योजनाएं हैं जो इस वक्त पहुंची, चाहे किसानों का आप बात करिए या आवास प्लस की बात करिए, कितने सारे मकान बने, कितने सारे गांव जो है कनेक्ट हुए, कितने सारे गांवों तक अभी तक जल जीवन मिशन के तहत जो है वो पानी पहुंच पाया। क्योंकि जब ये प्रोजेक्ट बनते थे उसके बाद sarpanches भी अपना वो सामने रख लेते थे कि हमारे गांव के अंदर ये सब प्रॉब्लम होती थी, वो पहुंचती थी। अब इसके जरिए से जो लोग इस वक्त हमारे साथ आप जुड़े हो, आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर ये बता सकते हो आप कहां कहां से इस वक्त हमें देख रहे हो, और बताइएगा जरूर कि आपके इलाके में आपके sarpanches ने, आपके BDCs ने किस किस्म की तरक्की जो है वो की है। क्योंकि अगर इनका वक्त आज खत्म हुआ है तो जरूर अब इस बात को भी उजागर किया जाएगा, आपकी बात को जो है हुक्काम बाला तक पहुंचाया जाएगा कि जो काम नहीं हुए हैं उनको भी आगे तक लेकर के जाएगा। अब कल के बाद क्या कुछ रहेगा वो भी हम आप तक पल पल की अपडेट पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल आप देखते रहिए News Insider 24/7।